बात करते हैं लास्ट लेक्चर की, तो अभी तक हमने hysteresis curve, B H curve, इन सबको समझ लिया था। अगर जस्ट प्रीवियस लेक्चर की बात करें तो वहाँ पे हमने बात करी थी कि hysteresis curve की एप्लीकेशन क्या क्या थी। हमने देखा था कि अगर हम मार्केट से दो मटेरियल खरीद के लाते हैं तो ऐसा मटेरियल जिनके अंदर hysteresis loop काफ़ी चौड़ा बनेगा, यानी कि एरिया ज़्यादा कवर करेगा, और एक ऐसा मटेरियल जिसके अंदर hysteresis loop काफ़ी कम बनेगा, थिन होगा और जिनका एरिया भी थिन होगा। इन दो तरीके के मटेरियल के बारे में हमने चर्चा करी थी। तो जिसका एरिया ज़्यादा होगा उसके अंदर लॉसेज भी ज़्यादा होंगे, large area mean large losses, और ये जो लॉसेज होंगे these are what we called hysteresis losses, ये हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। वहीं पे ऐसा मटेरियल जिसका एरिया स्मॉल है तो उसके अंदर लॉसेज भी स्मॉल होंगे और इसको हम लोग कह देंगे लो hysteresis लॉसेज, यानी कि ऐसा मटेरियल जिसका बी एच कर्व या hysteresis loop अगर आप बनाते हो और उसका एरिया यानी कि उसकी चौड़ाई जो है वो कम है, तो ऐसे मटेरियल जो होंगे वो स्मॉल लॉसेज शो करेंगे, hysteresis losses, small hysteresis losses को शो करेंगे। ना अगर हम इसी चीज़ को एनालाइज करें या सीखने की कोशिश करें with the help of magnetic materials के, अगर हम देखने की कोशिश करें कि domain के रूप में ये कैसे बिहेव कर रहे होंगे, तो अगर हम बात करते हैं दो magnetic material की, एक दोनों के अंदर रैंडम ओरिएंटेशन है, जस्ट बिल्कुल सिमिलर एक दूसरे की तरह, यानी कि जब हमने कोई भी फील्ड नहीं अप्लाई करी है तो इनके सारे के सारे डायपोल जो हैं वो रैंडमली अलाइन हैं, इधर उधर देख रहे हैं। जैसे ही हम लोग इस पर एच इंटेंसिटी की फील्ड लगा देंगे तो magnetic फील्ड लगाते ही क्या होंगे, मैग्नेटाइज होना शुरू होंगे, और हम ये मान के चलते हैं कि सब के सब एक ही डायरेक्शन में मैग्नेटाइज हो गए, यानी कि this state is known as saturation आ गया है, पॉजिटिव सैचुरेशन, ठीक है ना। अब क्या होगा, अब जैसे ही यहाँ तक दोनों चीज़ें सेम चल रही हैं, यानी कि जो भी तुम magnetic material खरीद के लाओगे मार्केट से, एक ऐसा मेटल जिसका लूप थिन है और एक ऐसा मेटल जिसका लूप थिक है, दोनों के दोनों को जब मैग्नेटाइज करने की कोशिश करेंगे तो एग्जैक्टली सेम डायरेक्शन में मैग्नेटाइज हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी ना। अब अगर हम लोग क्या करें, इस इंटेंसिटी जो एच जो एक्सटर्नल फील्ड लगाई थी अगर इन्हें हटा दें तो ऐसे केस में क्या होगा, एक मटेरियल ऐसा होगा जिसके अंदर मेजर पोर्शन ऑफ डायपोल जो होंगे वो रैंडम हो जाएंगे और कुछ domain जो होंगे वो अभी भी ओरिएंट रह जाएंगे या रिटेन रह जाएंगे, ठीक है। And this is what we called retentivity. तो अगर इस मटेरियल की बात करूं, मटेरियल वन की, तो यहाँ पे ये वाले जो आप देख रहे हो ना, ये ये क्या है, ये क्या होगा, ये रिटेन रह गए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, रिटेन रह गए। एंड यहीं से टर्म आता है रिटेंटिविटी, रिटेंटिविटी का याद होगा लास्ट लेक्चर में हमने इस पर बहुत चर्चाएं की हुई हैं, ठीक। तो ऐसे मटेरियल जो अपनी डोमेन्स को अलाइन करके रह जाएंगे, उनको हम लोग रिटेन करके रह जाएंगे, इस प्रॉपर्टी को हम रिटेंटिविटी कहेंगे, ठीक है। तो ऐसे मटेरियल जिनके अंदर रिटेंटिविटी कम होगी उनके अंदर क्या होगा, मेजर पोर्शन जो डोमेन्स के हैं, देख सकते हो यहाँ पे ये जो मेजर पोर्शन है डोमेन्स का, ये क्या हो गया, ये तो आपका रैंडम हो गया, ठीक है, रैंडम अलाइन हो गए, ओरिएंटेशन खत्म हो गई। छोटा सा पोर्शन जो होगा वो क्या होगा, रिटेन रह जाएगा, यानी कि माइनर पोर्शन जो होगा वो रिटेन रहेगा और मेजर पोर्शन जो होगा, मेजर पोर्शन, मेजर पोर्शन वो क्या होगा, वो क्या होगा तुम्हारा, वो रैंडम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। वहीं पर अगर हम दूसरे मटेरियल के अंदर भी सेम काम करने की कोशिश करें, एच को एक्सटर्नल फील्ड को हटा दें, तो हमें वहाँ देखने को क्या मिलेगा कि माइनर पोर्शन जो होगा वो रैंडम होगा, यानी कि थोड़े से डायपोल रैंडम होंगे, लेकिन मेजर डायपोल जो होंगे या मेजर डोमेन्स जो होंगी वो अभी भी ओरिएंट रह जाएंगी। तो यहाँ पे देख सकते हो इतनी सारी डोमेन्स जो हैं वो अभी भी रिटेन रह गई। बात समझ में आ रही है, यानी कि एक ही तरफ देख रही हैं, जैसा पहले था एच इंटेंसिटी अप्लाई करने पे, आज भी वैसे ही है, जबकि एच इक्वल टू ज़ीरो कर चुके हैं, ठीक है। तो यानी कि अगर हम, अगर एक यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट आता है कि अगर हम पहचान करने की कोशिश करें किसी भी मटेरियल की कि वो उसका hysteresis loop कम है या उसका hysteresis loop ज़्यादा है, तो वो सिंपली हम लोग क्या कर सकते हैं, जब एच इक्वल टू ज़ीरो करोगे तब ये चीज़ देखना संभव हो पाएगा। यानी कि जब हम एक्सटर्नल इंटेंसिटी हटाते हैं तब हमारे पास मटेरियल का ओरिजिनल करेक्टर निकल के आता है कि वो उसका hysteresis loop ज़्यादा होगा कि कम होगा। तो अगर हम इस मटेरियल की बात करें तो यहाँ सिंपल सी चीज़ है, इसके अंदर रिटेंटिविटी ज़्यादा है, देख सकते हो इतने ज़्यादा लोगों ने रिटेन करके रखा है और बहुत ही कम डोमेन्स, यानी कि बहुत ही कम डोमेन्स जो है वो रैंडम हुई हैं। ये क्या है, रैंडम हो गई हैं। तो यहाँ से एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट हम कह सकते हैं, रैंडम कितना हो रहा है, माइनर पोर्शन ही रैंडम अलाइन हो रहा है और मेजर पोर्शन जो है, मेजर पोर्शन वो क्या है, वो ओरिएंट है या कह सकते हो रिटेन करके रखा हुआ है। तो इतनी बात क्लियर हो गई, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ से एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ निकल के आती है, ये यानी कि अगर हम इस पर्टिकुलर मेटल की बात करें तो इसका भी हमने पीछे देखा था, तो इसका जो hysteresis loop होगा वो क्या होगा, वो काफ़ी थिक होगा, अभी पीछे हमने बनाया था। और इसका जो hysteresis loop होगा वो क्या होगा, काफ़ी थिन होगा। बात समझ में आ रही है? ये चीज़ें हमने अभी पीछे देखी थी, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जो पीछे अभी जस्ट मैंने आपको पीछे अभी वो पूरा डायग्राम जो बना के दिखाया था वो इन्हीं दोनों मटेरियल के थे। तो कहने का मतलब क्या है, ये मटेरियल के जो डायग्राम थे ये हमने पुराने लेक्चर में भी डिस्कस करे थे। यहाँ पे मैं आपको उसे एट द domain यानी कि domain लेवल पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो भी मटेरियल है उसके domain में क्या हो रहा होगा, उस जो लूप हम लोग hysteresis loop बना रहे हैं वो domain पे कैसे विजुलाइज किया जा सकता है, यहाँ पे मैं उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया होगा इतनी चीज़। नाउ अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे एक नया टर्म पिक्चर में आता है। तो ऐसे मटेरियल जिनके अंदर ज़्यादातर domain जो होंगे वो ओरिएंट रैंडम हो जाएंगे और कम होंगे, उनको हम कह देंगे soft magnetic material. यानी कि ऐसे मटेरियल जिनके अंदर रिटेंटिविटी जिनकी कम होती है, जिनके अंदर domain जो होंगे वो रिटेन कम रहेंगे, या हम कह सकते हैं जिनका hysteresis loop थिन होगा, वो सब के सब soft magnetic material के अंदर में आ जाते हैं। वहीं पे ऐसे मटेरियल जिनका hysteresis loop ज़्यादा होगा, यानी कि ज़्यादा रिटेंटिविटी होगी, ज़्यादा डोमेन्स सेम अलाइन रहेंगी और बहुत ही कम अपनी एच इक्वल टू ज़ीरो होने पे बहुत ही कम डोमेन्स अपनी ओरिएंटेशन को डिस्टर्ब करेंगी, ऐसे मटेरियल को हम लोग कहते हैं hard magnetic material, ठीक है। तो soft and hard magnetic material इन्हीं के ऊपर आज का लेक्चर है। मेरा नाम pranjal है और आज हम लोग चर्चा करेंगे कि भैया ये soft and hard magnetic material होते क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, काफ़ी बार पूछा जाता है। सिंपल है, बस आपको ध्यान से सुनना होगा। मैंने यहाँ पे दोनों को कंपेयर, कंपेयर करा है और समझाने की कोशिश की है। शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले अगर हम Soft and Hard को समझाने की कोशिश करें तो Soft का एक सिंपल सा मतलब हो गया ऐसे मटेरियल जिनको मैग्नेटाइज करना भी आसान है और डी मैग्नेटाइज करना भी आसान है, यानी कि इनको हमने मैग्नेटाइज करेंगे ईजिली मैग्नेटाइज हो जाएंगे, और जब डी मैग्नेटाइज करेंगे तो ईजिली डी मैग्नेटाइज भी हो जाएंगे, ठीक है। वहीं पे ऐसे मटेरियल जिनको डिफिकल्ट है मैग्नेटाइज करना एंड डिफिकल्ट है डी मैग्नेटाइज करना। ऑब्वियस सी बात अभी पीछे हमने देखा था कि भाई जब हम उन्हें डी मैग्नेटाइज करने चल रहे थे तो वहाँ पे क्या हो रहा था, मेजर पोर्शन ऑफ domain जो है वो स्टिल अभी भी देखती रह जा रही थी एक ही तरफ, ठीक है। तो उनको डी मैग्नेटाइज करना मुश्किल है। देखो यहाँ से एक बड़ा ईजी हम यहाँ पे देख सकते हैं, अगर हम इसको hysteresis loop से समझने की कोशिश करें, हमने इन्हें मैग्नेटाइज करा, जब डी मैग्नेटाइज करने चलोगे तो देख सकते हो इतना मेजर पोर्शन जो है डोमेन्स का वो अलाइन रह जाएगा। जबकि अगर हम Soft magnetic की बात करें तो इनका लूप बहुत थिन होगा, तो ये देखो इतना, ठीक है, ऐसे कुछ। तो देखो केवल इतना पोर्शन ही हमें डीमैग्नेटाइज करने के लिए एक्स्ट्रा ताकत लगानी पड़ेगी, जिसको मैंने आपको याद करो कोएर्सिव फोर्स का नाम दिया था। कोएर्सिव फोर्स लगभग ऐसे ही कुछ स्पेलिंग थी, तो कोएर्सिव फोर्स का हमने नाम दिया था, ठीक है। तो कोएर्सिव फोर्स का हमें इस्तेमाल करना पड़ेगा एक्स्ट्रा इस, इस पर्टिकुलर केस में एक्स्ट्रा कोएर्सिव फोर्स, क्यों? क्योंकि इसको जीरो लाने के लिए मुझे इतना ज़्यादा डीमैग्नेटाइजिंग फोर्स लगानी पड़ेगी, ये रही, ठीक है। तो आई होप समझ में आ रही होगी। तो ये क्या है, डिफिकल्ट टू डीमैग्नेटाइज है। डीमैग्नेटाइजेशन से ईजिली हम हार्ड एंड Soft को कंपेयर कर सकते हैं। तो आप देखते होगे कि अगर हम आ, ये हम इस तरीके का पर्टिकुलर जब भी थिक लूप बनेगा तो वो हमेशा वैसे मटेरियल जिनके अंदर थिक लूप बनेगा, जिनका बी एच कर्व या कह लो इसका एडवांस कह सकते हैं hysteresis loop जिनका बनाएंगे, बी एच कर्व नहीं hysteresis loop पकड़ते हैं। hysteresis loop जब भी आप बनाओगे तो थिक hysteresis loop कुछ ऐसे करके बन के आएगा, देख रहे हो कितना ज़्यादा थिक है। तो ये ऐसे मटेरियल क्या होंगे, Hard Magnetic Material की कैटेगरी में आते हैं, क्योंकि डिफिकल्ट टू मैग्नेटाइज है, डिफिकल्ट टू डीमैग्नेटाइज। नाउ ऐसा क्यों होता है डीमैग्नेटाइज करना मुश्किल, इनको पहले आसान समझ लेते हैं क्यों होता है, क्योंकि इनकी रिटेंटिविटी कम होती है, रेसिडुअल magnetism कम होता है। अब रिटेंटिविटी अगर कम है यानी कि कम डोमेन्स रिटेन होंगी तो उनका रेसिडुअल magnetism भी कम होगा, जबकि ये इनको डिफॉल्ट क्यों होता है, क्योंकि इनकी रिटेंटिविटी ज़्यादा होती है और रेसिडुअल magnetism भी ज़्यादा होता है, ठीक। आयु समझ में आ रही होगी। अब अगर रिटेंटिविटी कम है, रेसिडुअल magnetism कम है, तो ऑब्वियस सी बात है लूप भी कम होगा, इनका hysteresis loop जो होगा वो थिन बनेगा, बहुत ही पतली सी थिक थिन लाइन की थिन एरिया का hysteresis loop बनेगा, जैसा आपने पहले just first slide of the lecture दिखाया है मैंने, ठीक है। जबकि अगर हम बात करते हैं ऐसे मेटल की हार्ड की, तो इनका hysteresis loop भी थिक बनेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि hysteresis loop की थिकनेस इस बात पर डिपेंड करती है कि कितना कोएर्सिव फोर्स और कितना रेसिडुअल magnetism है। याद करो जब हमने, अगर आपको नहीं पता है तो hysteresis loop के ऊपर मैंने जो लेक्चर लिया है आप उसको जाके देखो, वहाँ पे मैंने ये चीज़ बताई है कि hysteresis loop दो बातों पर डिपेंड करता है, मेनली तो एक ही बात पे, और वो एक बात है कि रेसिडुअल magnetism कितना है। रेसिडुअल magnetism के अकॉर्डिंग ही हम लोगों को यहाँ पे कोर्सिव फील्ड लगानी पड़ती है, कोर्सिव फोर्स लगाना पड़ता है, तो उसके बाद कोर्सिव फोल्ड पे, ठीक है। समझ में आ रही होगी दोनों बातें।
नाउ नेक्स्ट एक बड़ा अंतर जो हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे हम देख सकते हैं अगर soft magnetic material की बात करें तो इनका एरिया बहुत स्मॉल होगा, स्मॉल लॉसेज होंगे। Hard magnetic की बात करें इनका एरिया थिक होगा और भाई लॉसेज भी ज़्यादा होंगे। मैंने आपको बताया था कि hysteresis loop का जो एरिया होता है ना वो बताता है लॉसेज कितने। तो hysteresis loop का जितना एरिया उतने ही लॉसेज की तरह वो एक तरीके का प्रोपोर्शनल होता है, ठीक। तो जितना ज़्यादा एरिया लोगे, जितना थिक एरिया होगा, उतने ज़्यादा उसके अंदर लॉसेज हो रहे होंगे। बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। ना नेक्स्ट जो डिफरेंस है इन दोनों के बीच में, अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इस पर्टिकुलर पार्ट में easy to magnetize and easy to demagnetize, ये हमने अभी पीछे सीखा कि soft magnetic material क्या होंगे, मैग्नेटाइज करना आसान है और डीमैग्नेटाइज करना भी आसान है। जबकि हमने सीखा पीछे कि Hard magnetic material जो होते हैं वो difficult to magnetize and difficult to demagnetize, ये हमने अभी पीछे सीखा था। ना इसका जरा थोड़ा सा पार्ट समझ लेते हैं। तो क्योंकि soft magnetic material को मैग्नेटाइज करना भी बड़ा आसान है और डीमैग्नेटाइज करना भी बड़ा आसान है, तो इसीलिए इनका इस्तेमाल हम करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने में। यानी कि दुनिया के जितने भी, यानी जब भी तुम जाओगे ना मार्केट में कोई magnetic material लेने फॉर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पर्पस, यानी कि अगर तुम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पर्पस की बात करें तो Transformer हो गया, Transformer में हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट ही बनाते हैं और उसकी पोलैरिटी रिवर्स करते रहते हैं एज पर एसी करंट। या फिर अगर हम बात करते हैं किसी भी मशीन की बात कर लो, आ, कोई भी मशीन है जो कन्वेंशनल मशीन है, चाहे सिंक्रोनस हो गई, चाहे हम बात कर लेते हैं डीसी की, सबके सबके अंदर हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट ही बना रहे हैं। फील्ड एक्साइटेशन क्या कर रहे हो, इलेक्ट्रोमैग्नेट बना रहे हो। जब तुम्हारा काम खत्म हो जाता है आप फील्ड को बंद कर देते हो तो वो डीमैग्नेटाइज हो जाती है। तो कोई भी अगर हम बात करते हैं मेजर एप्लीकेशन की, जहाँ पे भी आ, हम यूज़ कर रहे हैं, तो जहाँ पे भी तुम्हें इलेक्ट्रोमैग्नेट चाहिए वहाँ पे आप soft magnetic material को ही खोजेंगे। रीज़न भी है, ऑब्वियस सी बात है। इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने का मेन पर्पस क्या है कि हम चाहते हैं कंट्रोल magnet के ऊपर। तो वो कंट्रोल मतलब कि हम जब चाहें तब हम मैग्नेटाइज करें और जब हम बंद करना चाहें तो वो डीमैग्नेटाइज हो जाए। तो ईजी टू मैग्नेटाइज अगर है और ईजी टू डीमैग्नेटाइज है तभी तो वो मटेरियल हमारे काम का है। अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर अच्छी इलेक्ट्रोमैग्नेट की कैटेगरी में वो मटेरियल नहीं आएगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे ही समझ में आ रही होगी। तो हम क्या चाहते हैं कि हमारा जो भी magnetic material है उसको अगर हम इलेक्ट्रोमैग्नेट चाह रहे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट मतलब कंट्रोल्ड magnet, इसका ये बड़ा इंपॉर्टेंट सा सिग्निफिकेंस है। इलेक्ट्रोमैग्नेट हम हर बार बनाना चाह, जब भी हमें इलेक्ट्रोमैग्नेट की ज़रूरत होगी तो बेसिकली हम कंट्रोल चाह रहे हैं अपनी magnet के ऊपर, और कंट्रोल तभी आएगा जब उसको ईजी टू कंट्रोल हो, यानी कि easy to magnetize and easy to demagnetize. ठीक, तो ये बात आपको हमेशा याद रखनी है, बड़ा एक गहराई की बात बता रहा हूँ कि इलेक्ट्रोमैग्नेट की ज़रूरत तभी पड़ती है जब हम कंट्रोल चाहते हैं। कंट्रोल किसके ऊपर? मैग्नेटाइजेशन पे और डीमैग्नेटाइजेशन पे। यानी कि अब ऐसी magnet जो ईजी होगा कंट्रोल जिसे करना, उसी का तो इस्तेमाल करोगे इलेक्ट्रोमैग्नेट में। So that is why we use soft magnetic materials. Clear हो गया। वहीं पे अगर Hard magnetic की बात करें तो ये हम इस्तेमाल कब करते हैं? इनका इस्तेमाल हम Hard magnetic material का इस्तेमाल हम तब करेंगे जब हमें कंट्रोल से कोई मतलब नहीं है, हमें कंट्रोल नहीं चाहिए, हमें स्टेबिलिटी चाहिए। बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म्स है ये सब।
हमें क्या चाहिए? स्टेबिलिटी, यानी कि अगर मैंने किसी से कहा कि तुम यहाँ खड़े हो जाओ तो वो खड़ा रहे। अगर आपने घर बनाया है तो आपकी उम्मीद होगी कि घर गिर ना जाए। तो जब भी हम स्टेबिलिटी की बात करते हैं, हमें चाहिए एक स्टेबिलिटी नाम की चीज़, तो हम वहाँ पे क्या करते हैं, Hard magnetic का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जो समय के साथ फिक्स रहे, बदल ना जाए। जब भी हमें ऐसी कोई चीज़ चाहिए, कांस्टेंट चीज़ की जब तलाश करते हैं, कांस्टेंट चीज़ों की या स्टेबल चीज़ों की तलाश करते हैं, तब हमें ज़रूरत पड़ती है Hard magnetic material की। क्यों? क्योंकि वो जल्दी मैग्नेटाइज भी नहीं होंगी किसी बाहर की चीज़ से और जल्दी डी मैग्नेटाइज भी नहीं होंगी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है दूसरा पॉइंट। ऐसे यानी कि देखो हमें क्या चाहिए, कंट्रोल कांस्टेंट, मतलब ऐसा मटेरियल हमने मान लो magnet खरीद के लाए मार्केट से, अब वो तुम्हारे डिब्बे में पड़े पड़े ख़राब ना हो जाए या किसी और magnet के इन्फ्लुएंस में आके उसकी पोलैरिटी रिवर्स ना हो जाए, ये तो हम चाहते हैं। तो यानी कि डिफिकल्ट टू डीमैग्नेटाइज या डिफिकल्ट टू मैग्नेटाइज, यानी कि ना तो उसकी पोलैरिटी चेंज हो ना ही डिमिनिश हो। तो ऐसे मटेरियल के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें Hard magnetic का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि hard magnet thick loop high retentivity, तो रिटेंटिविटी क्योंकि इनकी हाई है, अभी पीछे हमने सीखा था। तो ये जो होते हैं ये अपनी पोलैरिटी को मेंटेन करके रखते हैं, रिजिड होते हैं काफ़ी। तो जो भी चीज़ हमें कांस्टेंट के लिए चाहिए, हमें उनको कुछ कंट्रोल नहीं करना है, हमें चाहिए बस कांस्टेंट हमें इतनी फ्लक्स मिलता रहे। तो ऐसे पर्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए हम लोग Hard magnet material का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो इनका इस्तेमाल हम लोग परमानेंट magnet को बनाने में करते हैं। यानी अगर तुमसे कहा जाए कि भैया हमें एक नई कंपनी शुरू करनी है और हम परमानेंट magnet बनाएंगे उसके अंदर, तो मार्केट से कैसा मटेरियल खोज के लाओगे? मार्केट से आप वो मटेरियल खोजोगे जिसका hysteresis loop थिक हो, यानी कि Hard magnetic material कैटेगरी के मटेरियल्स का इस्तेमाल करोगे। क्लियर हो गया परमानेंट magnet बनाने में। नाउ दूसरी चीज़, एक important application soft magnetic material का कहाँ होता है? Transformer कोर में। अभी मैंने पीछे बताया था कि हमें इलेक्ट्रोमैग्नेट, जहाँ जहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेट होंगी वहाँ वहाँ soft magnetic material होंगे। तो एप्लीकेशन मैंने एक लिखा है, तुम बहुत सारे लिख सकते हो। Transformer कोर हो गया, मशीन के हो गए, मशीन जो भी तुम्हारी है DC machine, synchronous machine, जहाँ पे भी हमें कोर की ज़रूरत पड़ेगी हम Soft ही लेंगे, क्योंकि हमें वेरिएबल कंट्रोलेबिलिटी दोनों चीज़ें चाहिए। ठीक, अच्छा इसके पीछे एक बड़ा सा रीज़न क्या है, Transformer कोर में हम Soft क्यों यूज़ करते हैं, ये दूसरा रीज़न आ गया, लगभग लगभग जुड़ा हुआ है एक दूसरे से कि भाई लो hysteresis loss होते हैं। Hysteresis loss लो होते हैं क्यों? क्योंकि soft magnetic material का थिन लूप होता है। आपको याद होगा Transformer के अंदर मैंने बताया था दो लॉसेज बहुत इंपॉर्टेंट है, एक है एडी करंट लॉसेज और एक है हिस्टेरिसिस। तो एडी करंट के लिए तो बहुत सारे तरीके हैं, जैसे एक बड़ा इंपॉर्टेंट तरीका हम थिन वो ले लेते हैं, क्या कहते हैं, लेमिनेशन कर लेते हैं, ठीक है, पतली पतली शीट ले लेते हैं, सो डेट एरिया जो है उसको हम लोग क्या करें, कंप्रोमाइज़ कर सकें, ठीक। तो एरिया कंप्रोमाइज़ करके रेजिस्टेंस बढ़ा सकें कोर का, तो एक तरीका तो ये होता है। दूसरा होता है hysteresis लॉसेज, और जो कांस्टेंट लॉसेज की कैटेगरी में आता है, यानी कि अगर हम Transformer कांस्टेंट लॉसेज मीन्स अगर आप सब बिजली सेकेंडरी पे लोड लगा है या नहीं लगा है उससे कोई मतलब नहीं है, ये लॉसेज लगातार हो रहे होंगे, ठीक। तो hysteresis loss भी again an important factor in transformer. तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इसके लिए इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम लोग soft magnetic material का इस्तेमाल करते हैं जिनका hysteresis loss लो होता है। क्लियर हो गया यहाँ पे। वहीं पे Hard magnetic का इस्तेमाल परमानेंट magnet पे हम लोग करते हैं, ये तो अभी हमने पीछे डिस्कस ही करा था।
ठीक, रीज़न हाई रिटेंटिविटी। ठीक, अब इसका एग्जांपल अगर हम बात करें लो hysteresis यानी soft magnetic material का, तो आयरन एक बड़ा एग्जांपल है। आयरन का इस्तेमाल हम लोग soft magnetic में करते हैं क्योंकि iron is a ferromagnetic core की तरह वर्क करता है। क्लियर हो गया। जबकि अगर हम बात करें Hard magnetic का, तो इनका एग्जाम्पल है एलनिको, ये बड़ा फेमस है एलनिको, ये वर्ड आपका बड़ा काम आएगा। ये this is basically an alloy कह सकते हो उसे, एल्युमिनियम निकल एंड कोबाल्ट का आई थिंक। तो ये जो एलनिको है ये एक मिक्सचर होता है काफ़ी सारे मटेरियल का, इसीलिए इनको हम लोग एलॉय कहते हैं। तो ये एलॉय होता है और इसी के इन तीनों को जब हम मिला देते हैं तो इनके कॉम्बिनेशन जो, जो से जो magnetic material प्रोड्यूस होता है एलनिको, उसकी जो प्रॉपर्टी होती है वो थिक hysteresis loop शो करता है, इसीलिए इनका इस्तेमाल हम लोग परमानेंट magnet करते हैं। ये बड़ा ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत सारे एमसीक्यू में आता है कि भैया आपको इनमें से चेक करिए कौन सा आंसर सही है, तो वहाँ पे परमानेंट magnet अगर लिखा हुआ है तो एलनिको पे आपको टिक करना है। ओके, तो आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। छोटा सा लेक्चर था, इसके अंदर मैंने कवर करा है। ये डिफरेंसेस आपको याद रखने हैं। अगर आपसे कभी भी पूछा जाता है एग्जाम्स में कि soft and hard magnetic material क्या होते हैं, तो आ, मैंने ये जो पूरी सीरीज़ चली आ रही बी एच कर्व की, यहाँ पे मैंने सारी चीज़ समझाई हुई हैं और इनका डिफरेंसेस मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया। So this is purely an exam oriented topic, और अगर आपको कोई फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। आई थिंक मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है कि सारी चीज़ें मैं क्लियर कर सकूँ। और अगर आपको वैसे मेरी ये कोशिश रहेगी कि मेरी ये आपसे रिक्वेस्ट है कि जब आप इस लेक्चर को देखने से पहले hysteresis loop, B H curve, ये सब देखते हुए आओ, सीरीज़ में आओ, ठीक है। तो जब एक सीरीज़ में आओगे तो क्योंकि ये एक नाइन्थ पार्ट है लगभग, आई थिंक नाइन्थ या सेवन्थ पार्ट है, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन ये एक पूरी सीरीज़ चली आ रही है magnetic material की, तो वहाँ से आप देखते हुए आएँ और एक पिक्चर की तरह आपके दिमाग में ये चीज़ याद रहेगी, ठीक है। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। इस लेक्चर को आप शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ जिनको भी इसकी ज़रूरत है। और नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और हम बात करेंगे magnetic material के कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स की। तब तक के लिए थैंक यू।